हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब तो नोईज ने अपनी एक नई वाच लांच कर दी है जिसका नाम नोईज मेटल है तो इस वीडियो में हम इसी नोईज स्मार्ट वाच के बारे में बात करेंगे तो अभी तक चैनल को सस्क्राइब नहीं गया है तो सस्क्राइब कर लेना और की फ्रेंट साइड में आपको नोईज की ब्रेंडिंग के साथ मैटल देखने को मिल जाता है साइड में आपको कुछ की हाइलाइट देखने को मिल जाते हैं इस बॉक्स में आपको बन एयर वारंटी एंड नोईज के स्टीकर देखने को मिल जाते हैं और साथ में यहां पर आपको एक charging cable देखने को मिल जाता है जिससे आप अपनी बॉच को चार्ज कर सकते हैं और एक user manual के साथ आपको एक toolkit देखने को मिल जाएगा जो strap दिया है उसको आप adjust करने के लिए use कर सकते हैं तो बॉच की बात करें तो यहाँ पर आपको एकदम classy watch देखने को मिलती है यहाँ पर आपको routing crown वाला option भी दे रखा है जो की आपको अच्छा लगेगा एक और button दे रखा है जो आपको watch के function पर ले जाएगा और पीछे की side आपको सारे sensor देखने को मिल जाते हैं and speaker grill और microphone भी देखने को मिल जाते हैं बात करें इसके display के बारे में आपको यहाँ 1.4 IPS display देखने को मिल जाती है display की brightness की बात करें तो indoor और outdoor में आपको दोनों ही जगा सही देखने को मिल जाती है और रही color की बात तो आपको यहाँ पर color भी अच्छे देखने को मिल जाते हैं display पर आप उपर की side swipe करेंगे तो आपको यहाँ पर brightness, setting, night mode, type के shortcut देखने को मिल जाते हैं setting की बात करें तो यहाँ पर भी कई सारे option देखने को मिल जाते हैं last में आपको power of button देखने को मिल जाएगा उपर से swipe down करने के बाद आपको notification देखने को मिलेंगे right side से swipe करने पर आपको यहाँ पर function देखने को मिल जाते हैं और left side से भी जो की आपको noise की सारी बहुच में देखने को मिल जाती हैं नीचे वाले button को press करने पर आप sport वाले function में आ जाते हैं इसकी feature की बात करें तो आपको activity, sleep monitor, heart rate, spo2, breathe monitor भी देखने को मिल जाता है history और dialing pad के साथ 10 contact भी save कर सकते हैं इसके बाद clock में आपको clock timer and world clock का feature देखने को मिल जाता है and workout वाले feature में आपको कई mode दिये गए हैं जैसे outdoor running and yoga and cycling जैसे वहुच सारे mode देखने को मिलते हैं इसके बाद आपको यहाँ पर music control देखने को मिल जाता है और इसके बाद आपको calculator का option भी देखने को मिल जाता है यहाँ पर आपको कुछ watch face मिल जाते हैं जो आप noise fit app से connect करके आप अपने अनूसार लगा सकते हैं इसके water test की बात करें तो हम आपको यहाँ पर IP6 का water register मिलता है मेरे according bluetooth calling भी एकदम ठीक ठाक काम करती है और बात करें इसकी battery के बारे में तो आपको without calling and normal uses पे 6-7 दिन का backup मिल जाता है and calling पे आपको 1-2 दिन तक का backup देखने को मिल जाएगा आती है इसकी pricing की बात तो यहाँ पर आपको 2499 में यह smartwatch देखने को मिल जाएगी वीडियो परसंद आईए तो वीडियो को like and share and channel को subscribe भी कर लें